हम जलेबी मचली, सूखी मचली जैसे कई तरहां के मचलियों का शोर्बा बना चुके हैं। परंपरागत तरीके में बिना मचली के मचली का शोरबा, हरी दाल को ग्राइंडिंग स्टोन में पीस कर, आटा गूंद कर, मचली की शकल में बना कर, इडली कुकर में पका कर शाकाहारी मचली का शोरबा बनाने जा रहे हैं, और इस शाकाहारी मचली का शोरबा के साथ खाने क लंबे समय तक का अनाज मोरेयो चावल में खाना बनाने जा रहे हैं। शाकहारी मचली का शोर्बा बनाने के लिए हमने आधा किलो हरी दान और तीन अंडों को ले लिया है। अब शाकहारी मचली शोर्बा बनाने के लिए आवश्यक मसानों को देख लेंगे। पचास ग्राम धनिया, एक स्पून मेंथी, पंदरह लाल मिर्च, तीन हरी मिर्च, सवा किलो छोटा प्यास, लहसुन, एक सौपचास ग्राम हिमली, एक स्पून काली मिर्च, जीरा, चार तमाटर, आधा मुठ्थी नारियल, करी पत्ते. हरी दाल को अच्छे से आटे की तरह पीसने जा रहे हैं, इसलिए अब हरी दाल को भून लेंगे. हरी दाल को अच्छी तरह भून लिया गया है, पीसने के लिए ठंडा होने रख देंगे. अब मसालों को भूनना शुरू करते हैं. लाल मिर्च, धनिया, काली मिर्च, जीरा, इन तीनों को अच्छी तरह भून लेंगे. अब हरी दाल अच्छी तरह थंडा हो चुका है, इसे ग्राइंडिंग स्टोन में डाल कर पीसना शुरू करते हैं. हरी दाल को जितना पीसा जाएगा, उतना बेहतर होगा. भूना गया, सभी हरी दाल को पीस लिया गया है. हरी दाल को मच्छी की शकल में बनाकर भाप में पकने रख रहे हैं. इसलिए इडली कुकर में पानी डाल कर गर्म होने के लिए रख देंगे. अब पीसा गया हरी दाल के साथ तीन देसी मुर्की के अंडों को फूड कर मिला लेंगे. हमने स्वाद के लिए तीन अंडों को शामिल किया है. आते को अंडों के बिना पानी डाल कर भी गूंधा जा सकता है. नमक, सोडा नमक दोनों को डाल कर आते को अच्छी तरह गूंध लेंगे. पानी कम डाल कर आते को मजबूती से गूंध लेंगे. तभी मचली की शकल बनाने में आसानी होगी. आते को अब गूंध लिया गया है. अब आते को इस तरह मचली की शकल में बना लेंगे. गूंधा गया सभी आते में इस तरह मचली की शकल बनाकर इडली कुकर में पकने के लिए रख देंगे. अब भुना गया मसालों को पीसना शुरू करते हैं. मसालों को अब अच्छी तरह पीस लिया गया है. आधा मुठी नारियल को ग्राइंडिंग स्टोन में डाल कर पीसना शुरू कर देंगे. नारियल को एक हद तक पीस लिया गया है. अब लहसुन को भी नारियल के साथ ही मिला कर पीसना शुरू कर देंगे. नारियल को और लहसुन को अच्छी तरह पीस लिया गया है. 15 मिन्तों बाद मचली की शकर में बना कर रखा गया हरी दार अच्छी तरह पक्चु का है. अब मचली का शोर्बा पकाना शुरू करते हैं. बरतन अच्छी तरह गर्म होने के बाद थोड़ा तेल डाल देंगे. तेल अच्छी तरह गर्म होने के बाद थोड़ा सरसों डाल देंगे. सरसों अच्छी तरह पक गया है. अब मेंथी डाल देंगे. अब करी पत्ते डाल देंगे अब हरी मिर्च डाल देंगे अब छोटा प्याज डाल देंगे कमातर को निचोड लेंगे अब भीगने के लिए रखा गया इमली को घुल कर कमातर के साथ मिला लेंगे उसके साथ पीसा गया लाल मिर्च और धनिया को मिला लेंगे अब पीसा गया नारियल और लहसुन को भी मिला लेंगे पीसकर मिलाया गया सारे मसालों को इमली के पानी में अच्छी तरह घुल लेंगे प्यास अब अच्छी तरह पक चुका है अब घुला गया मसानों को डाल देंगी अब जरूरत के अनुसार नमक डाल देंगी अब थोड़ा हल्दी पाउडर डाल देंगी अब डाला गया इमली मसाले सभी अच्छी तरह उबलने लगा है अब मचली की शकल में बनाया गया हरी दाल को डाल लेंगे शाकहारी मचली का शोर्बा अब तैयार हो चुका है मचली का शोर्बा के साथ खाने के लिए मोरियो चावल का खाना पकाना शुरू करते हैं मोरियो खाना बनाने के लिए हमने एक किलो मोरियो चावल का इस्तिमार किया है अब मोरियो खाना पकाने के लिए पानी गर्म होने रख देंगे अब मोरेयों को साफ कर लेंगे अब मोरेयों को पानी में डाल कर अच्छी तरह धू लेंगे पानी अब गर्म हो चुका है अब भीगने के लिए रखा गया मोरेयों को गर्म पानी में डाल देंगे मोरेयों अब गल कर सही समय तक पक चुका है मोरेयों खाना अब खाने के लिए तैयार हो चुका है अब मोरेयों खाना के साथ खाने के लिए परंपरागत तरीके में बनाया गया शाकहारी मचली का शोर्बा तैयार है झाल झाल झाल